minasan konnichiwa, अरिजीता दिस। किसी भी लैंग्वेज में जब हम बात करते हैं तो वहाँ पे एक होता है स्पीकर और दूसरा होता है लिसनर, यानी कि एक बोलते हैं और दूसरा सुनते हैं, या एक बोलते हैं और बाकी सारे लोग सुनते हैं। जैसे यहाँ पे हो रहा है, मैं बोल रहा हूँ और आप सारे सुन रहे हो। तो जब हम बात करते हैं तो हम बताते हैं कि ये बुक है, वो गाड़ी है, वो घर है। तो इस तरह japanese में भी जब हम बात करेंगे तो कैसे बात करेंगे, आज उस चीज़ को थोड़ा सा सीखते हैं। देखिए, this, that, that over there, यानी कि दिस ये, दैट वो, दैट ओवर देयर वो काफ़ी दूर, यानी कि यहाँ पे तीन अलग-अलग सिचुएशंस हो रहा है। यहाँ पे देखिए, ये स्पीकर है और ये लिसनर है। तानाका सन स्पीकर है और मीरा सन लिसनर है। तानाका सन किसी ऑब्जेक्ट के बारे में, जो ऑब्जेक्ट के बारे में तानाका सन बता रही है वो ऑब्जेक्ट उनके पास है। मीरा सन सुन रहे हैं। तानाका सन अगर ये बुक के बारे में बताते हैं जो बुक ऑलरेडी मीरा सन के पास है, यानी कि लिसनर के पास है, तब वो यूज करेंगे sore. मीरा सन और तानाका सन दोनों में कन्वर्सेशन हो रहा है। तानाका सन बता रही है ये जो बुक के बारे में वो दोनों से काफ़ी दूर है, या कोई ऑब्जेक्ट के बारे में बता रही है वो दोनों से ही काफ़ी दूर है, तब वो यूज़ करेगी आरे। तो यहाँ पे तीन अलग-अलग वर्ड हो गया, एक हो गया kore, एक हो गया sore एंड आरे। kore, sore, आरे, this, that, over there, that over there. इस वॉच के बारे में बात कर रहे हैं, आपसे बात कर रहे हैं, तो हम बताएंगे kore बा तोकेई दिस की वॉच आपके हाथ में है और मैं इस वॉच के बारे में बता रहा हूँ, तो मैं क्या बताऊंगा, sore वा नान देसु का, sore वा तोकेई देसु का, तो ऐसे बताएंगे हम। अब मान लीजिए कि ये वॉच मैं और आप दोनों से काफ़ी दूर शोरूम के सेल्फ पे रखा हुआ है, तो क्या बताएंगे, अरे बा, अरे बा तोकेई देसु का, अरे बा तोकेई देसु, इस तरह का बताएंगे। तो kore sore आरे, भाई इस ऑब्जेक्ट जहाँ पे रहेगा और जो बंदा इस ऑब्जेक्ट के बारे में बात करेगा वो डिसाइड करेगा कि भाई kore बताना है, sore बताना है, आरे बताना है। बहुत ही सिंपल है। स्पीकर के पास है तो बताएंगे kore, स्पीकर से दूर है, लिसनर के पास है तो बताएंगे sore, अगर दोनों से काफ़ी दूर है तो बताया जाएगा आरे। बहुत सिंपल। चलिए अब सेंटेंस पैटर्न देखते हैं। देखिए यहाँ पे दो नाउन है, N one and N two. पिछले लेसन्स में हम लोगों ने पढ़ा है एन वन व एन टू दिस, बहुत ही सिंपल सेंटेंस स्ट्रक्चर है। इसी सेंटेंस स्ट्रक्चर में आप धड़ाधड़ japanese बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे हम लोगों ने देखे कि हा जो यूज़ हुआ है ये बेसिकली पार्टिकल है, और हा जब एज ए पार्टिकल यूज़ होता है तो उसके प्रोनाउंसिएशन वाह हो जाता है। और उसके मीनिंग क्या है, वो इंग्लिश में एम इज आर की तरह काम करता है, but not am is are, am is are की तरह काम करता है। एन वन व एन टू दिस, इस सेंटेंस पैटर्न में एन टू तो हो गया बुक, एन टू हो गया बुक ऑब्जेक्ट, और एन वन क्या होगा, एन वन होगा कोरे सोरे आरे। और एक चीज ध्यान रखिएगा, कोरे सोरे आरे तब यूज होगा जब आप किसी ऑब्जेक्ट के बारे में बात कर रहे हैं, किसी भी पर्सन या किसी भी एनिमल के बारे में जब बात नहीं कर रहा है, यानी कि कोई लिविंग बीइंग के बारे में आप बात नहीं कर रहा है, कोई भी ऑब्जेक्ट कोई भी थिंग के बारे में बात कर रहा है। कोरेवा हॉन this, this is book, कोरेवा हॉन दिस। अब ये बुक कहाँ पे है, मीरासान के पास है, that's why she is saying कोरेवा हॉन दिस। देखिए ये बुक तनाका सान के पास है, इसलिए तनाका सान बता रही है कोरेवा हॉन दिस। अगर मान लीजिए इस बुक के बारे में बात कर रहे हैं जो बुक मीरासान के पास है, अब तानाका सान क्या बताएगी, सोरेवा हॉन दिस। अगर मान लीजिए कि ये बुक यहाँ पे है, अब तानाका सान क्या बताएगी, आरेवा हॉन दिस। बहुत सिंपल है। तो एन वन बेसिकली रिप्लेस हो जाएगा कोरे सोरे आरे से, और एन टू के जगह पे वो ऑब्जेक्ट आ जाएगा, जो भी ऑब्जेक्ट है वो एन टू के जगह पे आ जाएगा। अब आते हैं दूसरे पॉइंट पे। पिछले लेसन में हम लोगों ने पढ़ा था No particle क्या करता है, बेसिकली दो नाउन को जोड़ देता है। माय वॉच बातासिनो तोकेई, मीरासानो कुरुमा, मीरासान का गाड़ी, तानाका सानो ये, तानाका सान का घर। दोनों नाउन को जब एक दूसरे के साथ कनेक्ट करते हैं तब No particle use करता है। Same thing happen here also. This is my watch, तो मैं क्या बताऊंगा, कोरेबा बातासिनो तोकेई दिस। एन टू को रिप्लेस कर रहा है N one no N two, वातासिनो कुरुमा माई कार, वातासिनो तोकेई माई वॉच, मीरासान नो काबान, मीरासान का बैग। एन टू रिप्लेस हो जाएगा इस चीज से, वातासिनो हॉर्न, this is the N two. अब यहाँ पे आता है देखो एन वन क्या होगा, एन वन होगा कोरे सोरे आरे, और एन टू के जगह पे हो गया ये पूरा बातासिनो हॉर्न, अनातानो कुरुमा। तो इस तरह का आप सिंपल सेंटेंस बना सकते हैं। थोड़ा सा प्रैक्टिस करिए। Sentence making is very important. आप खुद सेंटेंस बनाएं अलग अलग ऑब्जेक्ट के, कुछ नहीं, एन वन और एन टू को रिप्लेस कर दीजिए, सेंटेंस स्ट्रक्चर सेम है, बस एन वन एन टू को रिप्लेस करके अलग अलग सेंटेंस प्रैक्टिस करिए।